नमस्कार, studyiq ias में आप सबका स्वागत है। मेरा नाम है Vasu Katara and I welcome you all to today's lecture of Indianomics, जहां पे हम लास्ट क्लास में फाइनेंशियल मार्केट नाम के टॉपिक के साथ शुरू किया था हमने। UPSC सिविल सर्विस एग्जाम के लिए इसकी अहमियत अब बढ़ती जा रही है। नॉर्मली इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता था, बट रिसेंट ट्रेंड अगर आप देखेंगे ना तो इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ रही है। हम जो है लास्ट क्लास में फाइनेंशियल मार्केट के बारे में बात करी थी। मैंने कहा था आप बिजनेस शुरू कर रहे हैं, आपको पैसे की आवश्यकता है। हो सकता है आप शॉर्ट टर्म फंड्स अरेंज करें जिनको आपको कुछ ही समय बाद पे बैक करना होगा विद इंटरेस्ट। हो सकता है आप लॉन्ग टर्म फंड्स जो लंबे समय के लिए आप उधार ले रहे हैं अपने बिजनेस को एक्सपैंड करने के लिए, उसकी इंफ्रास्ट्रक्चर रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए, कि आपको अपने बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए मशीनें चाहिए, जमीन चाहिए, वो सब आपको मिले ताकि आप अपना बिजनेस प्रॉपरली चला सके। तो फंड्स की तो जरूरत होती ही है। जो फंड्स हैं वो अलग-अलग मार्केट से ले सकते हो। मतलब इकोनॉमिक सिस्टम जो हम बात कर रहे हैं इंडिया का, उसमें अलग-अलग मार्केट्स हैं। शॉर्ट टर्म फंड्स के लिए है मनी मार्केट। शॉर्ट टर्म मतलब डे टू डे बिजनेस आप कर रहे हो, आप एक दुकान चला रहे हो, रोजमर्रा के जो खर्चे आते हैं उन खर्चों से जूझने के लिए आपके पास मनी मार्केट का ऑप्शन है। और लॉन्ग टर्म नेचर के जो इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिएट करने के लिए खर्चे होते हैं उन्हें आप कैपिटल मार्केट से पैसा अरेंज करके लेते हो, जिसमें दो ऑप्शन आते हैं। या तो आप डेट उधार ले लो, बैंक से लोन ले लो, या तो आप बोरो कर लो, उधार कर ले लो। दूसरा ऑप्शन है आप अपनी कंपनी के मालिकाना हक को बेचो। और कोई आपके कंपनी के ओनरशिप को, मालिकाना हक को क्यों खरीदेगा? If they are confident that in future your company will grow. आपकी कंपनी का जो पर शेयर प्राइस है, मतलब मान लीजिए कंपनी है आपकी 100 लाख रुपए की और उन्होंने 1 लाख शेयर इशू किए हैं अपनी कंपनी के, मतलब उस कंपनी को 1 लाख हिस्सों में बांट दिया, मालिक जो है 1 लाख शेयर में डिस्ट्रीब्यूट कर दिया मालिक ने, and now 1 lakh share holders और 1 lakh shares can actually give you the ownership right. जिसके पास वो शेयर उसके पास ओनरशिप राइट है। Let's say उन 1 लाख में से 10% शेयर मेरे पास है, 10,000 शेयर, तो मैं 10% का ओनर हो गया और ओनर होने की वजह से कंपनी के फ्यूचर के प्रॉफिट्स के अंदर भी मेरी हिस्सेदारी होगी। तो जब हमारे देश के कैपिटल मार्केट, जिनमें इक्विटी से आप पैसा अरेंज करते हो, कहते हैं शेयर मार्केट से पैसा अरेंज कर रहे हो, इसके भी कुछ कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो हम समझेंगे आज के सेशन में। शेयर खरीदने वालों का क्या फायदा है? उनको फ्यूचर में प्रॉफिट्स का हिस्सा मिलेगा। तो इस चीज को हम आज इन डेप्थ तरीके से समझेंगे कि शॉर्ट टर्म फंड्स में मनी मार्केट का क्या रोल है और कैपिटल मार्केट के बारे में ब्रीफली देखेंगे। अच्छा, आप मेरे इन सेशंस के साथ रेगुलरली जुड़ा रहना चाहते हो और आप चाहते हो दैट UPSC Preparation के अंदर studyiq आपकी मदद करे, तो आप जरूर से वसु कटारा studyiq, जो कि मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, उस पर मेरे साथ जुड़ सकते हो। क्या नाम है? वसु कटारा studyiq. और बस इतना ही नहीं, आप मेरे इंस्टाग्राम वसु डॉट कटारा पर मुझे फॉलो कर सकते हो। ये मेरा सोशल मीडिया हैंडल है, Instagram Vasu dot Katara, Telegram Vasu Katara study I Q. Future videos के लिंक भी आपको वहां पे मिल सकेंगे। अब जरा मनी मार्केट के बारे में मैं आपको बता दूं। मनी मार्केट में मैंने बताया डे टू डे रोजमर्रा के खर्चे के लिए पैसा इकट्ठा किया जाता है किसी भी बिजनेस के लिए। ये वो मार्केट है जो बहुत ज्यादा लिक्विड है। लिक्विड का मतलब है कि पैसा तुरंत मिल सकता है, आप अपने इस्तेमाल के लिए, अपने खर्चे के लिए इमीडिएट बेसिस पर शॉर्ट टर्म फंड्स ले सकते हैं जिनकी एक साल या उनसे कम समय की मैच्योरिटी होगी। पहली बात। दूसरी बात, यहां पर कोई एक्चुअली फिजिकल प्लेस नहीं है कि वो चांदनी चौक के पास मनी मार्केट लगती है वहां से जाके ले लो, ऐसी कोई फिक्स प्लेस नहीं होती। आजकल ज्यादातर ये डिजिटलाइज हो गया है, आप बहुत आसानी से मनी मार्केट सिक्योरिटीज इंस्ट्रूमेंट्स खरीद सकते हो, फोन कॉल तक से खरीदे जा सकते हैं, जिसमें कई सारी ऑर्गेनाइजेशंस, जिसमें आरबीआई हो गया, जिसमें कई सारे बैंक हो गए, सरकारी बैंक, प्राइवेट बैंक, बैंक्स हो गए, वो इस कैटेगरी में आते हैं जो इंडिया के अंदर आपको मनी मार्केट से जुड़े हुए इंस्ट्रूमेंट्स की फैसिलिटी प्रोवाइड करते हैं। अब जरा मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स कितने टाइप के हैं, कौन से कौन से टाइप के हैं, इस चीज को लेट अस अंडरस्टैंड। और मनी मार्केट से पैसा अरेंज होता है, ये तो हमने बात कर ली है। मनी मार्केट का सबसे कॉमन इंस्ट्रूमेंट कॉल मनी है, जिसके बारे में प्रीवियस लेक्चर में भी थोड़ा शॉर्ट में हमने डिस्कस किया था। आज उसे लॉन्ग मतलब इन डेप्थ आप समझने जा रहे हैं। कॉल मनी कौन इस्तेमाल करता है? सबसे पहला पॉइंट, ये बैंक्स इस्तेमाल करते हैं। बैंक्स क्यों इस्तेमाल करते हैं? क्योंकि हो सकता है अचानक से on an emergency basis bank को पैसे की जरूरत है, तो ये इंटर बैंक मार्केट से जुड़े हुए हैं। और कितने दिन के लिए पैसा उधार पे दिया जाता है? यहाँ पे the money is borrowed for one day. Sir एक दिन के लिए? हाँ, इमरजेंसी बेसिस पर पैसा चाहिए ना बैंकों को। कल जाके कस्टमर आएंगे, बैंक से कहेंगे अरे हमने वो पैसा तुम्हें डिपॉजिट के लिए दिया था, लाओ वापस करो, तो बैंक कहाँ से वापस कर पाएगा? तो कमर्शियल बैंक हो गए, कोऑपरेटिव बैंक हो गए। एक और कॉन्सेप्ट होता है प्राइमरी डीलर का, ये मैं आगे बताऊंगा भी आपको, बस अभी सिर्फ रटने की चीज है, ये अभी याद करना पड़ेगा क्योंकि प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है कि call money can be issued by whom? It can be issued by commercial banks, वो बैंक जो पैसा कमाने के लिए काम करते हैं, चाहे सरकारी हो, चाहे प्राइवेट हो, चाहे फॉरेन हो। उसके अलावा कोऑपरेटिव बैंक जो कि अपने मेंबर्स के लिए काम करते हैं, बैंक कोऑपरेटिव सोसाइटी की तरह चलती है, और कुछ प्राइमरी डीलर्स हैं। पैसा एक दिन के लिए दिया जाता है जिसको आप कॉल मनी कहते हो। अगर पैसा दो दिन से चौदह दिन के भीतर टू टू फोर्टीन डेज के लिए दिया जा रहा है तो उसे कॉल मनी ना कहकर नोटिस मनी कहा जाता है। नोटिस मनी मार्केट से आप नोटिस मनी इकट्ठा कर रहे हो, मतलब एक शॉर्ट नोटिस पर नोटिस देकर कि कृपया करके मुझे दो से चौदह दिन के लिए पैसा, मेरे को दस दिन के लिए पैसा दे दीजिए। बैंक्स ऐसे दूसरे बैंक्स दूसरी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से अगर पैसा इकट्ठा करते हैं, अगर वन डे के लिए है तो इट इज कॉल मनी, अगर टू टू फोर्टीन डेज के लिए है तो इट इज नोटिस मनी। और ये प्रीलिम्स में सवाल आ सकता है, चांसेस इसके काफी ज्यादा हैं, तो इसलिए आपको ये बात याद रखनी है that difference between call money, जो कि मनी एट कॉल भी कहा जाता है, एंड नोटिस मनी। प्लीज इस चीज को याद रखिएगा। आई एम प्रिटी श्योर कि इस पे एक प्रीलिम्स में सवाल बन सकता है। और क्या क्वेश्चन बन सकता है कॉल मनी के ऊपर? कॉल मनी का इंटेंट पूछा जा सकता है या मनी एट कॉल का इंटेंट पूछा जा सकता है। एक स्टेटमेंट घुमा देंगे कि ये लॉन्ग टर्म फाइनेंशियल लोन है, अजी एक्सट्रीमली शॉर्ट टर्म है, एक दिन के लिए, ये पूरा अमाउंट पैसा वापस करना पड़ता है। जी हाँ, पूरा अमाउंट वापस करना पड़ता है। इस पे इंटरेस्ट नहीं होता, गलत, इस पे एक दिन का भी इंटरेस्ट चार्ज किया जाता है। कॉल मनी रेट जिसको हम कहते हैं, या कॉल लोन रेट भी कह सकते हो, या कॉल रेट भी कह सकते हो। और जो मनी मार्केट है तो उसके लिए टर्मिनोलॉजी चेंज हो जाएगी। ये एक, एक रात के लिए भी ले सकते हो कॉल मनी, और दो से चौदह दिन तक के लिए भी लिया जा सकता है। ये बेसिकली बैंक्स की जो फाइनेंशियल स्टेबिलिटी में इंबैलेंस आ गया ना, उसे रीबैलेंस करने की कोशिश करता है, उनकी शॉर्ट टर्म पोजीशन को नॉर्मलाइज करने की कोशिश किया करता है। इसीलिए शॉर्ट टर्म नेचर का लोन होता है जिसमें इंटरेस्ट भी लगता है, जहां पर एक फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन दूसरे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन की मदद के लिए ये पैसा प्रोवाइड करता है, इंटरेस्ट चार्ज करता है। ये बात आपको याद रखनी है कॉल मनी मार्केट और नोटिस मनी मार्केट के बारे में। यहाँ पे कौन-कौन अरेंज कर सकता है? बैंक्स। बैंक्स में रीजनल रूरल बैंक्स नहीं आते, कोऑपरेटिव बैंक्स, प्राइमरी डीलर्स, वो सब इसमें आते हैं और वो इस फैसिलिटी का फायदा ले सकते हैं। क्वेश्चन बन सकता है, आज के टाइम में ये पेमेंट बैंक का कॉन्सेप्ट चल रहा है, पेटीएम पेमेंट बैंक, क्या उनके पास भी परमिशन है कॉल मनी मार्केट में जाकर पैसे अरेंज करने की? जी हाँ, they also have this permission with them, उनके पास भी ये परमिशन रहेगी। कृपया इस बात को याद करिएगा। इस पे क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सा आपका एक मॉनेटरी पॉलिसी टूल है जो अल्टी, जो इस, कौन सा आपका सॉरी मनी, अ, मार्केट टूल है जो कि आपका शॉर्ट टर्म वन डे के लिए दिया जाता है। Similar question can be formed. Next, call money तो हम देख चुके हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है टी बिल्स का, ट्रेजरी बिल्स का।
टी बिल्स, ये भी शॉर्ट टर्म नेचर के पैसे को इकट्ठा करने के लिए जरूरी होता है। पर क्या प्राइवेट सेक्टर इसे इशू कर सकता है? नो, इसे इशू किया जाता है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को भी छोटे समय के लिए, कम समय के लिए पैसे की जरूरत रहती है, राइट। सो ये money market instruments centre government के, गवर्नमेंट के शॉर्ट टर्म रिक्वायरमेंट को फंड करते हैं। याद रखना है कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया जनता से पैसा बोरो करती है, मैं ये कहना चाह रहा था, जनता से पैसा बोरो करती है, और जब जनता से पैसा बोरो करती है तो जनता उसके बदले इंटरेस्ट प्राप्त करती है, रिटर्न प्राप्त करती है, और ये आपका ट्रेजरी बिल्स के तहत देखने मिलता है। These are the discounted securities जो 91, 182, 364 इन अलग-अलग डेज के ड्यूरेशन में बटा हुआ होता है। 91 days, 184 days, 182 days, 364 days in duration में बटा हुआ होता है। ये जो ट्रेजरी बिल है, आप सरकार को पैसा उधार पे दे रहे हो, तो risk here is usually very low, rather we can say it is risk free. यहां पर रिस्क बहुत कम होता है, ये रिस्क फ्री होता है, it is highly liquid in nature, जहां पर जनता से पैसा बोरो किया जा रहा है। और कैसे, सुनो ध्यान से। आपके पास एक ऑप्शन है कि आप सरकार को 182 डेज के लिए पैसा प्रोवाइड कर रहे हो, 182 डेज के लिए आप गवर्नमेंट को पैसा दे रहे हो, गवर्नमेंट उसके बदले आपको इंटरेस्ट वापस करेगी। आपने गवर्नमेंट को दिया 95 रुपीस, गवर्नमेंट आपको पूरा 100 रुपी रीपे कर रही है, तो ये जो 5 रुपए का बीच का अमाउंट है इसका क्या होगा? ये आपका रिटर्न है, आप पैसा कमा रहे हो। आपने सरकार को 95 दिया था, सरकार ने आपको वापस 100 रुपीस दिया, वो जो 5 रुपए का फर्क आ रहा है दैट इज योर अर्निंग। इसीलिए कहा जाता है कि ये डिस्काउंटेड सिक्योरिटीज होते हैं टी बिल्स। टी बिल्स क्या होते हैं? Discounted securities. क्यों? क्योंकि डिस्काउंट पे इशू किए जाते हैं, कम अमाउंट पर इशू किए जाते हैं, जैसे 95 पे किया गया था, और इनकी पेमेंट या रीपेमेंट पूरे अमाउंट पर होती है। 100 रुपीज जो फेस वैल्यू है उस पर आपको देखने मिलती है। तो इसीलिए कहा जाता है they are issued at discount and they are paid back और रिडीम्ड एट पार। क्वेश्चन बन सकता है कि ट्रेजरी बिल्स को इशू किया जाता है डिस्काउंट पर, जी हाँ सही बात है, और रीपे किया जाता है फुल अमाउंट पर, वो भी सही बात है, बिल्कुल सही कहा। तो ये रिस्क फ्री होते हैं, सरकार को पैसा उधार पे दे रहे हो, सरकार भाग थोड़ी ना जाएगी। और क्या होता है, ये जो बिल सेंट्रल गवर्नमेंट इशू करती है।
ये आरबीआई को कहकर सरकार इशू करवाती है, मतलब RBI issues the treasury bills on the behalf of the government. Question बनेगा that can only centre government issue it, can't the state government issue such treasury bills? क्या सिर्फ केंद्र सरकार इशू करेगी, राज्य सरकारें नहीं कर सकती? राज्य सरकारें नहीं कर सकती, ट्रेजरी बिल्स इशू नहीं कर सकती, टी बिल्स इशू नहीं कर सकती। और इस पर क्वेश्चन पहले भी प्रीलिम्स में पूछा जा चुका है, UPSC के अन्य अन्य एग्जाम्स में पूछा जा चुका है और इन फ्यूचर भी पूछा जाने की उम्मीद है, संभावना है, चांसेस है। तो ट्रेजरी बिल्स के बारे में अभी एक बेसिक टर्मिनोलॉजी आपने समझ ली। शॉर्ट टर्म होते हैं, ये बात याद रखिएगा, एक साल से कम समय के होते हैं, ये बात याद रखिएगा। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया पैसा उधार लेती है और इन्वेस्टर्स को ये बिल्स देती है। गवर्नमेंट क्या करेगी, गवर्नमेंट एक कागज का टुकड़ा दे देगी, एक सर्टिफिकेट दे देगी आरबीआई को कहलवा के, छपवा कर, ये लो आपके पास वो सर्टिफिकेट आ गया। अब गवर्नमेंट कह रही है कि आपको पूरा पैसा वापस मिल जाएगा इन नेक्स्ट सिक्स मंथ्स, और तब आपका ये जो कागज का टुकड़ा it is valid for six months, उसके बाद पूरा पैसा वापस कर देंगे, पैसा रिडीम कर देंगे। कम अमाउंट आपसे लेगी सरकार और ज्यादा अमाउंट पे आपको पे बैक कर देगी, वो जो बीच का डिफरेंस रह गया वो आपका इंटरेस्ट या रिटर्न हो गया। तो इस तरीके से ये काम करता है। इंडिया के अंदर मार्केट रिस्क इसके, इसके थ्रू काफी कम हो पाया है, मार्केट रिस्क रिड्यूस होता है। 1917 में इंडिया पहला देश बना था जिसने ट्रेजरी बिल्स को प्रिंट किया था। India was the, Bharat was the first country to print the treasury bills. और इस पर सवाल बनेगा, 1917 के अंदर इंडिया पहला कंट्री बना था। और आई एम रियली श्योर कि टी बिल्स के इस एस्पेक्ट का क्वेश्चन बन सकता है। आरबीआई समय समय पर नीलामी करती है, ऑक्शन करती है कि हम बेचना शुरू कर रहे हैं ट्रेजरी बिल्स, जिनको खरीदना है आ जाओ, इस प्राइस पे बेचेंगे डिस्काउंटेड वैल्यू पे और पे बैक किया जाएगा फेस वैल्यू पे। यहां पर 95 रुपीस का जो अमाउंट था इसे हम कहेंगे डिस्काउंटेड वैल्यू, क्योंकि कम प्राइस, कम अमाउंट है। और जो 100 जिस पे रीपे किया जा रहा है, जिस पे रिडीम किया जा रहा है, वो होगा फेस वैल्यू, वो होगा फेस वैल्यू। 100 का जो अमाउंट है वो होगा फेस वैल्यू जिस पर रिडीम किया जा रहा है। इस तरीके से आपको टर्मिनोलॉजी याद रखनी है। ये मनी मार्केट का पार्ट है, शॉर्ट टर्म नेचर का है ना। तो ये ट्रेजरी बिल्स हो गए, ऐसे ही कमर्शियल बिल्स हो गए, ये दो टाइप के बिल्स कहे जाते हैं, मनी मार्केट का पार्ट है। ट्रेजरी बिल्स आपका गवर्नमेंट इशू करती है, राइट, गवर्नमेंट के द्वारा इशू किया जाता है और गवर्नमेंट का ही सोल प्रेरोगेटिव है। बार बार गवर्नमेंट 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 क्यों बोल रहा हूँ? अच्छा, पहले 14 डेज की मैच्योरिटी वाले भी होते थे, अब फिलहाल नहीं है। 91 डेज, 182 डेज, 364 डेज की मैच्योरिटी वाले गवर्नमेंट नॉर्मली ऑक्शन करती है। जो कौन खरीद सकता है? हम जैसे इंडिविजुअल खरीद सकते हैं। कई सारे ट्रस्ट होते हैं, हॉस्पिटल चैरिटेबल ट्रस्ट बनते हैं ना, ट्रस्ट इसे खरीद सकते हैं। तो हम जैसे इंडिविजुअल खरीद सकते हैं, ट्रस्ट खरीद सकते हैं, इसके साथ साथ बैंक्स खरीद सकते हैं, ऑर्गेनाइजेशंस खरीद सकती हैं, कंपनीज मतलब खरीद सकती हैं।
तो ये खरीद सकते हैं, दीज आर दी बायर्स। और इस पर भी प्रीलिम्स में क्वेश्चन बन सकता है कि which what type of buyers buy such instruments, कौन से टाइप के बायर्स इन्हें खरीदते हैं। फाइनेंशियल इंस्ट्रूमेंट्स खरीदे जाते हैं ये सारे टी बिल्स जिनको हम कहते हैं, by individual, trust, organisation, banks. इस पर क्वेश्चन बन सकता है, बार बार इसलिए रिपीट कर रहा हूं। अच्छा, आरबीआई जब इन्हें इशू करता है, बैंकों को ना एक कॉन्सेप्ट मेंटेन करके रखना पड़ता है स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो का, जिसमें बैंक को अब जो उनके पास पैसा जमा हुआ है कुछ पैसा डिपॉजिट करना पड़ता है पब्लिक वेलफेयर के लिए। ऐसा होता है, अलग कॉन्सेप्ट है, भूल जाते हो आप। एसएलआर पढ़ाया था मैंने, पब्लिक वेलफेयर से जुड़ा हुआ नहीं था, it was related to some amount which has to be kept in liquid assets, जिनको इजीली कैश में कन्वर्ट किया जा सकता है। अब याद आया, जैसे आपका मार्केटेबल सिक्योरिटीज होते हैं, बॉन्ड्स होते हैं, तुरंत बेचे जा सकते हैं, मार्केट में तुरंत सेल किए जा सकते हैं, इसलिए इन्हें मार्केटेबल सिक्योरिटी कहते हैं, तुरंत मार्केट में बेचे जा सकते हैं। अब एसएलआर की कुछ रिक्वायरमेंट होती है, जैसे फॉर एग्जांपल 18% पैसा जो बैंक के पास लोन के तौर पे आए वो बैंक को रखना पड़ेगा एसएलआर के तौर पे अपने पास, और वो भी इन्वेस्ट करके, जिससे उन्हें रिटर्न मिल सके। क्या बैंक ट्रेजरी बिल्स खरीद सकते हैं? आरबीआई क्या परमिशन देता है इस चीज की कि आरबीआई से ही उनके ट्रेजरी बिल्स खरीद लें? तो यस, एसएलआर स्टैंडर्ड को पूरा करने के लिए खरीदे जाते हैं। अब आप कहोगे सर ये तो मैंने पढ़ा ही नहीं है। बेटा 40 से ज्यादा क्लासेस इन इंडियानॉमिक सीरीज की वीडियोस के अंदर हो चुकी है, जिसमें आपको ये कॉन्सेप्ट मैं पहले ही बता चुका हूं, सीआरआर एसएलआर क्या है। आप लोगों ने अगर अभी तक नहीं देखा है प्रीवियस सेशन, तो एक रिक्वेस्ट आपसे रहेगी कि पिछले सेशंस को जाके जरूर देख लीजिएगा। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट बात है, आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, you want complete guidance, you want efficient and complete guidance, उसके लिए studyiq ias के प्लेटफॉर्म पर आके आप अपनी तैयारी कर सकते हैं। हमारी वेबसाइट, मोबाइल ऐप और उसके साथ साथ studyiq की वेबसाइट भी है अवेलेबल है, मोबाइल ऐप भी अवेलेबल है, जिसपे आकर आप 2024, 2025 बैचेस में एडमिशन लेके तैयारी कर सकते हो। 2024 का नया बैच शुरू हो रहा है, starting in the other half, second half of September, from 22 September, 22 सितंबर से शाम 6 बजे 2.5 से 3 घंटे की क्लास चला करेंगी। लाइव क्लास होंगी, रिकॉर्डेड लेक्चर्स होंगे, बुक्स मिलेंगी हर सब्जेक्ट की। अब इसमें एडमिशन लेने के लिए आपको सिर्फ बाय नाउ पे क्लिक करना है। आपको बस एक कोड है, चाहे आप हमारे काउंसलर से बात करें, चाहे आप खुद जाके कोर्स लेना चाहें, 29,999 का ये कोर्स आपके लिए अवेलेबल हो जाएगा, 29,999।
2025 का भी बैच अवेलेबल है, वो 35,999 का अवेलेबल हो जाएगा, जिसमें आपको जरूर से Vasu live admission discount code use करना है। इसमें live classes, recorded lecture, prelims और मेंस की test series, daily answer writing practice program जैसे अलग-अलग आपको बेनिफिट्स मिलते हैं, जिनका आप बेनिफिट लेकर अपनी तैयारी को बेस्ट बना सकते हैं। तो आशा करता हूँ ये बात आपको समझ आई होगी। तो अभी हमने ट्रेजरी बिल्स के बारे में बात करी। मनी मार्केट का इंपॉर्टेंट पार्ट है, बैंक इन्हें टी बिल्स के तौर पे रख सकते हैं एसएलआर रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए। उसके अलावा आपको इंडिया के अंदर मिनिमम 25,000 के अमाउंट के ट्रेजरी बिल्स इशू करने होते हैं एंड 25,000 के मल्टीपल में आप ट्रेजरी बिल्स इशू कर सकते हो। ऐसे ही नेक्स्ट होता है पार्ट आपका कैश मैनेजमेंट बिल्स का। ये हमारा थर्ड टाइप का मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट है। क्या नाम है इसका? कैश मैनेजमेंट बिल्स। ये किस पर्पस के लिए इशू किए जाते हैं? पहली बार ये कॉन्सेप्ट 2010 में आया था, जहां पे हमारे देश में कैश मैनेजमेंट बिल्स पहली बार आरबीआई ने बेचे थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के बिहाफ पे। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के कहने पर आरबीआई ने बेचे थे। किसको बेचे थे? हम जैसी पब्लिक इंस्टीट्यूशंस, बैंक्स, ऑर्गेनाइजेशंस इनको खरीदती हैं, जैसे अभी आपने टी बिल्स में पढ़ा। It is similar to treasury bills but इनका ड्यूरेशन फिक्स होता है। ट्रेजरी बिल्स कितने टाइम का था? 91, 182, 364, है ना? तो इतने डेज तो कवर्ड है, but this is valid for less than 91 days. This is valid for less than 91 days. 91 days से कम समय के लिए अगर पैसा उधार में ultra short term, ultra short term temporary fund arrangement सरकार को चाहिए, पैसा चाहिए, 91 डेज से भी कम समय के लिए टेम्पररी फंड्स की जरूरत है, कुछ अस्थायी रूप से पैसे की जरूरत है। Well, government can borrow from public, तो टी बिल्स की तरह ही है, बट टेन्योर 91 डेज से कम का है। 91 से ज्यादा उसके लिए टी बिल्स इशू करो, 91 से कम उसके लिए कैश मैनेजमेंट बिल इशू करो। ये बात याद रखिएगा। तो ये इशू किए जाते हैं शॉर्ट टर्म मिसमैच, जब सरकार के खर्चे और उनकी इनकम के बीच में हो, सरकार के खर्चे बढ़ रहे हैं, इनकम उतनी हो नहीं रही, अचानक से पैसा चाहिए, उधार ले लिया, बाद में कैसे भी अरेंज करके उधार चुका देंगे, पर अभी तो उधार ले लिया ना, इसी को तो शॉर्ट टर्म मिसमैच कहते हैं। बैंक्स भी खरीद सकते हैं, हम जैसे लोग भी खरीद सकते हैं। बैंक्स को खास तौर पे जरूरत पड़ती है, उनकी S L R statutory liquidity ratio की रिक्वायरमेंट पूरी होती है ऐसे इंस्ट्रूमेंट्स खरीद कर। बैंक्स नॉर्मली इन्वेस्ट करके रखते हैं ऐसे लिक्विड एसेट्स के अंदर, इसीलिए ये कैश मैनेजमेंट बिल इंपॉर्टेंट है। मतलब आरबीआई बेसिकली मदद करता है भारत सरकार को पैसा प्रोवाइड करके, है ना। एक और इंस्ट्रूमेंट देखो, अब तक हमने क्या क्या देखा था? अब तक हमने देखा call money, notice money, T bills, अब तक हमने देखा कैश मैनेजमेंट बिल्स, अब है ways and means advances, ways and means advances, W M A.
डब्ल्यूएमए में सरकार को पैसे की जरूरत है और सरकार गई आरबीआई के पास। आरबीआई के साथ इन्होंने एक अग्रीमेंट किया जहां पर यह बोला कि हमको टेम्पररी लोन दे दो आरबीआई, या हमें एक ओवरड्राफ्ट दे दो जिससे हम अपने खर्चे पूरे निकाल सकें। अब आपने टी बिल्स देखा था कि सेंटर गवर्नमेंट ही इशू कर सकती है, बट यहाँ पे ways and mean advance centre government state government दोनों ले सकते हैं आरबीआई से शॉर्ट टर्म के लिए, टेम्पररी पीरियड के लिए साफ तौर पे ले सकते हैं। और क्या किसी कानून में लिखा है? जी हाँ, आरबीआई एक्ट के सेक्शन 17 क्लॉज 5 में ही लिख दिया गया है, आरबीआई एक्ट 1934 के, कि सेंटर गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट जरूरत पड़ने पर वेज एंड मींस एडवांस के जैसे एक अग्रीमेंट के तहत पैसा बोरो कर सकते हैं। तो एक एड हॉक अरेंजमेंट है जो बहुत सिमिलर है बाकी जो ट्रेजरी बिल्स और मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट आपने देखे उनसे मिलता जुलता है, काफी सिमिलर है। पर वेज एंड मींस एडवांस के अंदर जानबूझकर मदद दी जाती है, शॉर्ट टर्म बोरोइंग की जाती है सेंटर गवर्नमेंट को, स्टेट गवर्नमेंट को। कई बार क्या होती है, स्टेट गवर्नमेंट्स काफी ज्यादा डिपेंडेंट हो जाती हैं इन्हीं बोरोइंग्स के ऊपर, वो नहीं होना चाहिए, सरकार के ऊपर किसी भी तरीके की डिपेंडेंसी ना हो। यहाँ पे you have different different kind, you have different different types of ways and means advance, जिसमें एक आपको देखने मिलेगा स्पेशल ड्राइंग फैसिलिटी, एक है normal ways and ways and mean advance, एक है ओवरड्राफ्ट। अब इतना टेक्निकलिटी में जाने की जरूरत नहीं है, ऊपर ऊपर से अभी कॉन्सेप्ट समझो। You are not preparing for economics optional, you are preparing for GS economics. तो वेज एंड मींस एडवांस एक टेम्पररी मेजर है जिसका मकसद है कि सरकार क्या कह रही है कि सरकार को पैसा खर्चना है तुरंत, पर उसके पास वो जो रेवेन्यू है वो थोड़े टाइम बाद आएगा, थोड़े डिले के बाद सरकार की पॉकेट में पैसा आएगा। तो ये वेज एंड मींस एडवांस एक तरीके का बोरोइंग अरेंजमेंट है। अब ये मत समझ जाना सरकार के लिए एक सोर्स ऑफ फंड है, नहीं नहीं, सरकार टेम्पररी पैसा बोरो कर रही है। नॉर्मली 10 से 14 दिन का जो ड्यूरेशन होता है, 10 टू 14 डेज उनके आसपास का इनका ड्यूरेशन देखने मिलता है। 10 दिन 14 दिन का, नाम से देखो ना, वेज एंड मींस एडवांस, मतलब पैसा उधार दिया जा रहा है और वो टेम्पररी है। तो टेम्पररी मिसमैच को दूर करने के लिए ये वेज एंड मींस एडवांस है और इन पे इंटरेस्ट भी चार्ज किया जाता है सेंटर गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट की पैसे की जरूरतों को पूरा करने के लिए। ये हमारा पहला पार्ट था मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में, मैंने जिसमें आपको बताया वेज एंड मींस एडवांस के बारे में बताया। वेज एंड मींस एडवांस में अलग अलग टाइप होते हैं, बट उतना डेप्थ में आपको जाने की जरूरत नहीं है बिकॉज प्रीलिम्स में इतना ज़्यादा डेप्थ में क्वेश्चन नहीं आता। बस ये मुद्दे की बात है कि आरबीआई ने रिसेंटली कंप्लेंट करी है कि 60% इंक्रीज हुआ है स्टेट गवर्नमेंट जो पैसा वेज एंड मींस एडवांस के थ्रू लेते हैं उसमें।
और ये मोस्टली कोविड नाइनटीन पैंडेमिक की वजह से हुआ है, बट ठीक है, सरकार अपने जो भी पैसा कमा रही है, जो भी खर्च रही है, जो भी उधार ले रही है, उसको प्रॉपरली मैनेज करके चले, ताकि ऐसे शॉर्ट टर्म अरेंजमेंट के तहत आपको पैसा उधार पे ना लेना पड़े। तो आरबीआई यही कह रही है कि centre government and state government should be more responsible. Centre government की ways and means advance scheme RBI ने फर्स्ट अप्रैल 1997 के अंदर शुरू करी थी, वरना तो पहले वो ट्रेजरी बिल्स इशू करने पड़ते थे और कोई ऑप्शन था नहीं। एक और नया ऑप्शनल ऐड हुआ, एक और नया ऑप्शन ऐड हुआ ट्रेजरी बिल्स की जगह temporary financial requirement centre government के पूरा करने के लिए, जिसको हम वेज एंड मींस एडवांस कहते हैं। फर्स्ट अप्रैल 1997 से ये शुरू हुआ। इस ways and means advance scheme के तहत गवर्नमेंट रिक्वेस्ट कर सकती है आरबीआई से कि जब उसे अर्जेंटली पैसा चाहिए कि दे दो, और पैसा दे दिया जाएगा। सरकार के ऊपर वो इतना इंटरेस्ट बर्डन भी नहीं पड़ेगा क्योंकि आरबीआई ही है, राइट। ये बात ध्यान रखिएगा, जिसे वेज एंड मींस एडवांस कहते हैं। सरकार प्रोवाइड, सरकार को प्रोवाइड किया जाता है, सरकार जो भी वल्नरेबल एरियाज है उन पर खर्च सके। और सरकार जैसे कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक बहुत वल्नरेबल सेक्शन था, बहुत वल्नरेबल समय था, वल्नरेबल सेक्शन के लोगों के लिए सरकार को पैसा भी खर्चना था, एक इम्पैक्ट क्रिएट हुआ था सरकार की रेवेन्यू स्ट्रीम के ऊपर, आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया हो रहा था, मतलब expenditure was high and income was low. इसलिए उस टाइम पे इम्पॉसिबल हो गया था कि गवर्नमेंट खुद से सारे फंड सेल्फ जनरेट करे, इसलिए जाकर आरबीआई से ये पैसा बोरो करना पड़ रहा था। ये बात आपको याद रखनी है। इसके आगे अब हम कल फिर से एक नए सेशन में जुड़ेंगे। आप मेरे टेलीग्राम चैनल वसु कटारा studyiq पे जरूर आइएगा, ज्वाइन करिएगा, और उसमें आपको हमारी प्रीवियस क्लासेस की वीडियो और आने वाले क्लासेस के लेक्चर्स का नोटिफिकेशन भी मिलता रहेगा, तो ज़रूर इसका फ़ायदा लीजिएगा। And last but not the least, to prepare properly, क्योंकि अब आपका कितना टाइम रह गया, eight months for prelims 2024, you need assistance, answer writing practice कराई जाएगी डेली बेसिस पर, टेस्ट सीरीज प्रीलिम्स और मेंस की होगी, करंट अफेयर्स, सी सैट की क्लासेस, जीएस पूरा प्रीलिम्स एंड मेंस का कवर कराया जाएगा। Please apply the Vasu live admission discount code for this. हम हर सब्जेक्ट की बुक्स भी आपके घर पर डिलीवर करवाएंगे, studyiq की बुक्स। थैंक यू, इस सेशन को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बाकी सेशंस भी जरूर देखिए।